आज के इस वीडियो में बात केने वाला हैं इक बहुत ही इंट्रेस्टिंग टॉपिक यह पर आपको बताएंगे क्या मोटर के मदब से बिजली को बनाई जा सकती है मोटर से इलेक्टरिसिटी जो है पैदा किया जा सकता है अगर किया जा सकता है तो किस तरीके से अगर नहीं कर सकते हैं तो क्यों नहीं कर सकते हैं इसके बारे में चर्चा करेंगे साधे साथ वीडियो को देखने के बाद आपको मोटर जनेरेटर की जो कंसेप्स उसमें बहुत ही जादा क्लियारिटी आने वाला है तो अगर आपको यह सारी बात जाना है तो इस वीडियो को देखते है अब कुछ लोग सोच रहा होगे कि यह वह हमारे जनरेटर होते हैं वह नेखनीकल , अध्य को सब्सक्राइब कर रहे हैं आ آग तो अगर वाइंडेंग आप देखेंगे तो दोनु में जो है आपको फील वांडिंग देखने मिल जाएगा आप मेंनेर जाए भाइगा और भी इस वाइंडिंग को किस तरह की साथ एक्साइट कर रहा है जनेटर की केस में अगर आप देखेंगे तो जनेटर की केस में हम क्या कर रहा होता है वहां पर फील वाइंडिंग को एक्साइट करते हैं वह आपका जाधा important है सिर्फ magnetic field से आपका काम नहीं बनने वारा है और फैडेस अंकल ने भी हमें यही कहाता है कि जब magnetic flux change होता है ना d5 by dt होता है ना तभी हमारा EMF इडियोज हो रहा होता है तो equation से भी आपको यह सारी जिसके अपर हमने field winding हमने किया था DC excited किया था current उसे अंदर flow कर वारे तो magnetic field क्रियेट कर रहा था armature winding से लिंक करके था तो उसे हम घुमा रहे थे तो हमारा magnetic field जो हमारा magnetic flux है जो armature से लिंक करके वो change होता है और हमें पूट में जो है armature winding में जो हमें EMF induced होता हूँ हमें दिख रहा होता है तो यह में आपको synchronous motor या generating station में जो generator होता हूँ किसे किसे काम करते है उसका एक dedicated video बना कर कि अच्छे से समझाया था तो इन सब को conclude करो तो यहां से मैं दो चीज आपको बताना चाह रहा था कि जैसा कि द current है जो voltage है जो power हमें मिल रहा था right पर आप motor के case में अगर आप देखेंगे तो जाद जो motor होता है उसमें हम खुद से जो है दोनों ही winding में supply कर रहे होते हैं अगर अगर आप से सप्लाई दे रहे हैं अगर आप synchronous motor के बात करेंगे तो वहां भी जो हम खुद से सप्लाई कर रह करता है वो रोटेट करता है तो अगर इस motor को आप वो generator के तरह operate करवाना है इससे बिजली पैदा करना है तो सबसे पहला कोशिज हमरा क्या रहेगा आप खुद ही सोचो सबसे पहला कोशिज हमरे यह देगा कि हमरे पस दो winding है field winding है armature winding है और हमरे पास ऐसा option है कि हम सिर्फ ब मोटर है वो generator के तरह बीजली को पैदा कर पाएगा जैसा कि BLDC मोटर है तो आपको पता है BLDC मोटर में हम permanent magnet को यूज में ले रहे होते हैं तो वहां पर फील्ड वाइंडिंग के जो फील्ड वाइंडिंग क्या कर रहा था उसके अंदर से जब एक्साइड कर रहे थे उसको current अगर इस BLDC मोटर के rotor को आप rotate करवा देते हैं किसी दूसरी BLDC मोटर से आप घुमा देते हैं इसको एक जो BLDC मोटर है वो तो आपका motor के तरह घुमा रहे होंगे एक जो BLDC मोटर है वो आपका generator के तरह output में आपको बिजली पैदा करके दे रहा होगा तो कितनी interesting चीज है तो यह आपका इक ideal scenario था तो वैसे ही अगर सिंक्रोनस मोटर की बात करें तो सिर्फील वाइंडी को एकसाइट करें उसके अंदर से ही जो है DC करेंट को फ्लो करवा है और इस रोटर को आप किसी दूसरे प्राइमोवर या किसे टरबाइन या किसी भी चीज से जो है आप इसको निकालेंगे तो आपको जानके हैरानी होगा अगर आपको नहीं पता है तो definitely आपको हैरानी होगा कि जो induction motor होता है उसको as it is as a generator के तरह हम यूज में ले रहे होते हैं वहाँ पर आपका जो stator winding होता है वहां से EMF को induce कर रहे होते हैं तो फिर आप सोच रहे होगे कि वहां से EM EMF कैसे induce करेंगे magnetic field फिर कहां से आ रहा होगा तो exactly हो क्या रहा होता है कि अगर आप किसी भी induction motor की जो rotor है उसको synchronous speed से ज्यादा speed में अगर आप उसको rotate करवा देंगे तो वह जो आपका motor है वह generator बन जाता है और उसी generator को हम induction generator कह रहे होते हैं तो induction generator कुछ नहीं है वह अलग से हम आप किसी दूसरे प्राइमूवर की मदद से आप सको rotate करवाएंगे किसे turbine की मदद से रोटेट करवा पाएंगे और जनरली इसको हम wind turbine के अंदर यूज में ले रहे होते हैं वह बड़ी बड़ी आपने देखे हो कि जो बड़ा-बड़ा blades होता है तीन blades होता है जो हवा की आपके दे रहा होता है तो कुछ लोगों सिंक्रोन स्पीड समझ में नहीं आ रहा होगा तो आप समझे सिंक्रोन स्पीड क्या है जनरली आपने देखा होगा जब मोटर का सप्लाई दे रहे हो थे उसके stator winding में तो वह रोटेटिंग मैगनेटिक फील क्रिएट कर रहा था त जिस स्पीड से रोटेट कर रहा है तो जिस स्पीड से मैगनेटिक फील आपका रोटेट कर रहा होगा उससे जाधा स्पीड में आप रोटर को रोटेट करवा देते हैं जो करेंट का डारेक्शन होता है आपके stator winding के अंदर रिवर्स हो जाता है और यह exactly काम कैसे करता है य सकते हैं जातार जन्रेटर आप यूज में ले सकते हैं उससे चाहिए बजली पैदा कर सकते हैं कर ना क्या होगा उसकी जो रोटर है उसको आप रोटेट करवाना पड़ेगा बहर से प्रमोंवर के मदर्स से ङर्ण और आपको जो फिन्ड को क्रिएट करने के लिए पशाइ होता है तो मैंने इसके विडिकेर något आप लिएक को सब्सक्राइब नियुक्त है विच्छले ऊस्थे डिपके और अब यह में और यह ऑप